बिहार के Buxer में ज़मीन अधिग्रहण के मामले पर किसानों के साथ Police की एक तरीके से बर्बरता की वीडियो आया है। रात में Police ने कई किसानों को आ, हिरासत में लिया, उनके साथ मारपीट की, ऐसा आरोप है। हमारे साथ केंद्रीय मंत्री Ashwini Choubey हैं। अश्विनी जी, जो वीडियो आया है उससे पहली प्रतिक्रिया आपकी क्या है? किसानों के साथ ऐसा आ, आमना सामना Police के साथ क्यों हुआ?
मैं देखिए, मैं लगातार किसानों के इस मुद्दे पर मैंने 12 दिसंबर को भी दिल्ली में तमाम जो हमारे एसजेवीएनएल के सीएमडी हैं, सीईओ हैं, सभी को और राइट्स के रेलवे का सभी वरिष्ठ पदाधिकारियों को बुला के मैंने बैठक किया था और मैंने कहा था कि किसानों का जो शांतिपूर्वक अनशन हो रहा है, उनका जो उचित मुआवजा है वो मुआवजा भुगतान करने के लिए तैयार हो जाओ और उसे मुआवजा दो। कंपनी मुआवजा देने के लिए तैयार है, किंतु जो हमारे वहाँ के जिला प्रशासन ने जिस प्रकार से बिहार सरकार ने 2013 में जो 13 का है वही उन्होंने एमबीआर रेट बनाया है, एमबीआर का तय किया है और 13 के बाद जो ये नोटिफिकेशन 2020 में हुआ है तो 13 तक ही अभी वहाँ पर इस प्रकार से पूरे बिहार में अभी जिस प्रकार वो कौन रे एमबीआर का जो रेट होता है, minimum valuation rate, circle rate जिसको कहते हैं, 13 के बाद वो बढ़ा नहीं है या घटा नहीं है, 13 के बाद कोई समीक्षा नहीं हुई है। मैंने उनसे कहा है कि अविलंब पहले इसकी समीक्षा करो और सामूहिक रूप से, चूँकि वहाँ इंडस्ट्री का काम हो रहा है या जो भी हमारा बिजली वहाँ तापघर बनेगा, तो किसानों को उचित मुआवजा मिलना चाहिए। और ये गुंडागर्दी करने का राइट किसने दे दिया?
आज किसान सड़कों पे आ गए हैं, काफी उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं।
वहाँ किसान सड़कों पर आए हैं, उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इसका कारण जो है वहाँ का जिला प्रशासन, Police प्रशासन है, जिस Police के लोगों ने अलोकतांत्रिक रूप से गुंडागर्दी किया, अमानवीयता का सीमा पराकाष्ठा पार किया। ये असंवैधानिक नहीं तो क्या है? आप महिलाओं को गद्दी बद्दी गाली, मुझे रात में Police को घुसने का इजाज़त किसने घर में दिया? अगर वो वहाँ कार्रवाई कर रहे हैं तो वहाँ कार्रवाई करते, एफआईआर करते, गिरफ्तार करते, जो नियमानुकूल होता वो काम करते, लेकिन घर में घुस के महिलाओं को गाली देना ये अत्यंत ही असंवैधानिक, अमानवीय और बर्बरता की सीमा पार कर गई Police. ये नीतीश कुमार का गुंडा राज नहीं, जबकि मैं लगातार Police प्रशासन को और वहाँ के जिला प्रशासन को भी बार-बार किसानों की इस समस्या को हल करने का लगातार मैंने कई बैठकें की है, जिला प्रशासन के लेवल पर भी बातचीत किया है, लेकिन ये लगातार बिहार सरकार कहीं ना कहीं पूरी तरह से चाहती है और इस मुद्दे को गर्म करना और इस मुद्दे को केंद्र पर डालना चाहती है, जबकि केंद्र सरकार पूरी मुआवजा देने के लिए तैयार है। आप रेट तय करो ना जो नियमानुकूल है। आपने रेट तय क्यों किया 2013 के बाद आज तक क्यों नहीं किसानों को वो जो एमबीआर रेट होना है वो एमबीआर रेट आपको 17, 18, 19 का तय करना चाहिए था। ये किसने मना किया था आपको?
ये जिला प्रशासन को किसने मना किया था? या बिहार सरकार ये कान में तेल डाल करके क्यों सोई हुई है और किसानों पर लाठी बरस रही लाठी बरसा रही है? किसानों का इस संवैधानिक मुद्दे पर विचार करके अविलंब उनको न्यायोचित कदम उठाना चाहिए और किसानों को उचित मुआवजा मिलनी चाहिए। और जिसने गुंडागर्दी किया है रात में घुसकर, चाहे जो भी पुलिसकर्मी हो, उसको तुरंत दंडित करने का मैंने अभी भी तुरंत जिला प्रशासन कलेक्टर को भी कहा है कि इस पर अविलंब कार्रवाई करिए और समाधान करिए।
कल कल तो जब नीतीश कुमार आपके साथ थे तो वो सुशासन सुशासन बाबू थे, सुशासन की सरकार थी, तो आज ऐसा क्या हो गया कि आप बार बार उनको कोस रहे हैं आप लोग?
भाई बार बार कोस रहे, उन्होंने तो जनता को जंग हमारे साथ थे तो हमारा संस्कार के साथ थे, हमारे पार्टी का जो संस्कार है उस मुद्दे पर थे। अब वो जंगल राज वालों के साथ गए हैं और जंगल राज बिहार को, ये जंगल राज नहीं तो क्या, सड़कों पर एक तरफ गुंडा महिलाओं का हाथ काटता है, घर में घुस करके माँ बहनों की इज्जत और आबरू लूटता है और बिटिया का आबरू अगर।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.